नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ दो Electric Scotter और इनका आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं। वैसे तो हमने इस इन पे जो पहले भी वीडियो बनाया था, तो इनका पूरा डिटेल वीडियो देखने के लिए आप जो है चैनल को subscribe कर ले और नीचे लिंक दी गई है, वहाँ से जाके पूरा इनका डिटेल वीडियो चेक कर सकते हैं। आज हम इन दोनों में जो कंपेरिजन करेंगे, क्योंकि ये दोनों जो है अपनी अपनी जगह कुछ खास इनकी बातें हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले बात करते हैं, ये है हमारे पास Gemopai कंपनी का Astrid lite मॉडल और ये है हमारे पास Aftek Motors का Elmo city star मॉडल। इसकी कुछ खास बातें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो है आपको स्पोर्ट्स लुक में मिल जाता है। सबसे पहले बात करें इसके टायर की, तो टायर इसमें जो आपको 16 इंच का काफ़ी बड़ा टायर मिल जाता है, डिस्क ब्रेक के साथ मिल जाता है। इसके अंदर जो है आपको वही डिस्क ब्रेक के साथ मिलेगा और और 12 इंच का टायर मिल जाता है। दोनों की अगर प्राइस की बात करते हैं तो प्राइस दोनों की सेम है। हालांकि हमने जब ये लिया था तब ये एक लाख सत्रह हज़ार रुपये का आया था, लेकिन अभी जो है इसकी ऑन रोड प्राइस बढ़ चुकी है, एक लाख पच्चीस हज़ार हो चुकी है। और ये वाला जो है वो भी आपको ऑन रोड एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का पड़ेगा। इन दोनों की रेंज की बात करते हैं तो ये जो आपको दो सौ किलोमीटर की रेंज देता है इको स्पीड के अंदर। टॉप स्पीड के अंदर जो है ये आपको डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज देता है। इसकी टॉप स्पीड जो आपको सिक्सटी फाइव के आसपास मिल जाती है और इसकी टॉप स्पीड जो आपको seventy five, seventy two seventy five के आसपास मिल जाती है। लेकिन इसकी रेंज जो है थोड़ी सी कम है इसकी तुलना में, क्योंकि इसकी रेंज जो है वो आपको टॉप स्पीड के अंदर जो है सेवेंटी किलोमीटर की मिलती है और इको मोड के अंदर जो आपको इसकी स्पीड जो है एक सौ बीस किलोमीटर की मिलती है। अब इनके रियर प्रोफाइल की बात करते हैं तो इसके अंदर जो आपको इसके अंदर B L D C motor मिल जाती है और इसके अंदर जो है आपको साफ्ट वाली काफ़ी पावरफुल मोटर दी गई है, जो कि आपको पेट्रोल वाले जो स्कूटर आते हैं उनकी तरह ही, यानी कि इंजन की जैसे ये इसका लुक दिया गया है। और इसमें जो आपको पीछे जो है डिस्क ब्रेक मिल जाता है, जिससे इसका ब्रेकिंग सिस्टम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इसके अंदर डिस्क ब्रेक नहीं दिया गया है तो ये इसका एक नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि इसके अंदर जो ब्रेक की काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। ये जो है नॉर्मल स्कूटर की तरह आता है, इसमें कुछ वैसे अलग से नहीं दिया गया है, कुछ डिज़ाइनिंग जो हमारे जो पहले पेट्रोल के स्कूटर आते थे तो कुछ उस तरह का इसका लुक दिया गया है। लेकिन इस स्कूटर की बात करते हैं तो इसके अंदर जो आपको इसका पूरा डिज़ाइन जो है ना वो स्पोर्ट्स गाड़ियों की जैसे दिया गया है। ये आप पीछे देखेंगे, पीछे का इसका पूरा हिस्सा जो आपको स्पोर्ट्स गाड़ियों की तरह मिलेगा। अब अगर इन दोनों की बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो जो Aftek Motors का Elmo city star मॉडल है, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मैंने ओला भी चलाया, Ather भी चलाया, उनको चलाने के बाद जब मैंने इसको चलाया तो इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे उन स्कूटर से भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लगी। इसकी बात करते हैं तो इसकी भी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, मैं उसके जितनी अच्छी तो नहीं बताऊंगा, बट इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। लेकिन इसकी जो बिल्ड क्वालिटी ना वो अब तक किसी भी स्कूटर में नहीं है। बस अगर इसका एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि इसके अंदर थोड़े फीचर कम है और इसका जो रेंज है वो भी अभी तक थोड़ी सी कम है। इन दोनों के अंदर जो कुछ फीचर हैं अलग-अलग हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर जो आपको कुछ इस तरह की की मिल जाती है, इसके अंदर रिमोट कंट्रोल नहीं दिया गया है और इसके अंदर जो आपको कुछ इस तरह का रिमोट कंट्रोल और ये कुछ इस तरह की की मिल जाती है। इसके अंदर जो है ऑटोमेटिक सिस्टम दिया गया है, इसे हम इसी से स्टार्ट कर सकते हैं, सारा कंट्रोल रिमोट से दिया गया है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है।
और इसके अंदर जो आपको साइड सेंसर मिल जाता है यहाँ पे स्टैंड के अंदर, और लेकिन इसके अंदर जो आपको साइड सेंसर नहीं दिया गया है। अगर इसमें स्टैंड रहता है उसके बाद भी ये जो है अब आप जो अगर एक्सीलेटर देते हैं तो गाड़ी चलने लग जाएगी। तो ये इसका थोड़ा सा मुझे नेगेटिव पॉइंट लगा। लेकिन इसके अंदर मेरे को एक चीज़ सबसे अच्छी लगी, अगर जैसे मान लीजिए अभी ये स्टार्ट, अभी मैंने इसकी चाबी ऑन कर दी है तो इसको डायरेक्ट हम चला नहीं सकते हैं, लेकिन अगर इसकी चाबी ऑन कर देते हैं तो उसके बाद एक्सीलेटर देखिए डायरेक्ट इसको हम चला सकते हैं। इसके अंदर जो है यहाँ पर स्टार्ट बटन दिया गया है, इसको स्टार्ट करने के बाद हम इसको जो चला सकते हैं। और जब हम इसको बिना की ऑफ किए इसको यहाँ से अगर दोबारा प्रेस करते हैं तो अभी ऑफ हो चुकी है। अब हम कितना भी एक्सीलेटर दे लेंगे नहीं चलेगा, और इसको वापस जब ऑन कर देंगे उसके बाद ये जो है चलेगा। लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं दिया गया है। तो इन दोनों की अपनी अपनी कुछ स्पेशल क्वालिटीज़ हैं जो मेरे को बहुत ही अच्छी लगती है। इसके अंदर जो इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है और इसकी रेंज काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो ये था इन दोनों का कंपैरिजन वीडियो जो मैंने आपको बता दिया है। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को subscribe कर लेना। मैं आपके लिए ऐसे और भी videos लेके आता रहूँगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।